जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। Archana ka Krishan gungan चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको शिव पुराण में जो एकादशी का महत्व बताया गया है उसका वर्णन कर रही हूँ। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे पुत्र, अब मैं एकादशी व्रत का महात्म्य कहता हूँ। एकादशी तिथि सब तिथियों में श्रेष्ठ तथा उत्तम है। शिवजी को दोनों पक्षों की एकादशी प्रिय है। शुक्ल पक्ष की एकादशी में अन्न जल रहित होकर व्रत धारण करना चाहिए। उसकी विधि यह है कि प्रातः काल उठकर नियम पूर्वक स्नान तथा शिवजी का पूजन करें। पूरा दिन शिवजी के भजन कीर्तन में बिताएं। संध्या के समय पुनः स्नान करें और शिवजी का पूजन कर उन्हें प्रसन्न करें। हे नारद, कृष्ण पक्ष की एकादशी में संध्या समय भोजन करना तथा शुक्ल पक्ष की एकादशी में निर्जल रहना उचित है, परंतु यदि दोनों पक्षों में निर्जल व्रत किया जाए तो उसका फल और भी शुभ होता है। इसे कभी भी नहीं त्यागना चाहिए। एकादशी का व्रत रखने वाला मनुष्य संसार में संपूर्ण भोगों को भोग कर अंत में शिवपुरी को प्राप्त करता है। इस संबंध में मैं तुमसे एक कथा कहता हूँ, उसे ध्यानपूर्वक सुनो। हे नारद, सूर्यवंशी राजा मांधाता ने इस व्रत को किया था। संयोगवश एक बार अयोध्या में अकाल पड़ा तथा अन्न उत्पन्न होने के कारण प्रजा अत्यंत व्याकुल हो गई। अब सभी प्रजाजन एकत्रित होकर राजा के समीप पहुंचे और हाथ जोड़कर इस प्रकार प्रार्थना करने लगे कि हे पृथ्वीपति, ऐसा कौन सा पाप हुआ है जिसके कारण यह अकाल पड़ा और हम लोगों को भारी कष्ट भोगना पड़ा। हे महाराज, हम लोग भूख से मरे जा रहे हैं। हम आपके शरणागत हैं, आप हमारी रक्षा कीजिए और कोई ऐसा श्रेष्ठ उपाय बताइए जिससे सब लोगों का कष्ट दूर हो जाए। हे नारद, प्रजाजनों के मुख से ये वचन सुनकर राजा मंधाता ने अत्यंत लज्जित हो ब्राह्मणों को बुलाया और उनका सम्मान करते हुए हाथ जोड़कर पूछा कि हे महानुभावों, आप मुझे यह बताने की कृपा करें कि मेरे देश में वर्षा क्यों नहीं हो रही है। इसके साथ आप कोई ऐसा उपाय बताएं जिसके करने से वर्षा सब लोगों को आनंद प्राप्त करे। राजा की प्रार्थना सुनकर सब ब्राह्मणों ने विचार कर उत्तर दिया कि हे राजन, वर्षा न होने के कारण तो हमें कोई ज्ञात नहीं हो रहा, परंतु वर्षा होने के लिए हम तुम्हें उपाय बताते हैं। इतना कहकर ब्राह्मणों ने वर्षा होने के अनेक उपाय बताए, परंतु उन्हें करने पर भी किसी प्रकार की वर्षा नहीं हुई। यह देखकर राजा अत्यंत निराश तथा चिंतित हो गया और राजधानी त्याग कर वन को चला गया। वहाँ लोमस नामक एक तपस्वी रहते थे। वे तपस्वी बड़े आत्मदर्शी, ज्ञानी तथा शिवजी के भक्त थे। राजा ने उन्हें सिद्ध पुरुष जानकर बहुत प्रकार से स्तुति और प्रशंसा की। फिर हाथ जोड़कर इस प्रकार कहा कि हे सर्वज्ञ प्रभो, अयोध्या में वर्षा न होने के कारण संपूर्ण प्रजा अत्यंत दुखी है। अब मैं व्याकुल होकर अपनी राजधानी त्याग कर वहाँ वन में आ गया हूँ। सौभाग्य से मुझे आपके श्री चरणों के दर्शन प्राप्त हुए। आप कृपा करके कोई ऐसी युक्ति बताएं जिससे वर्षा हो। हे नारद, राजा की प्रार्थना सुनकर लोमश ऋषि ने उत्तर दिया कि हे राजन, भगवान सदाशिव की कृपा से मैं तुम्हें वर्षा होने का एक सरल उपाय बताता हूँ। तुम्हें अगर उचित लगे तो तुम अपनी संपूर्ण प्रजा सहित एकादशी का व्रत करो तथा भगवान सदाशिव का पूजन करो। इस व्रत में शिवजी का पूजन करने के पश्चात ही भोजन करना। ऐसा करने से तुम्हारे राज्य में अवश्य वर्षा होगी। लोमश मुनि के वचन सुनकर राजा अपनी प्रजा सहित एकादशी का व्रत धारण किया। उसके प्रभाव से खूब वर्षा हुई और संपूर्ण प्रजा का दुख दूर हो गया। हे नारद, इस व्रत को करने से राजा मुचुकंद, राजा जनक तथा राजा सागर ने भी अनेक मनोकामनाओं को पूर्ण किया। रामचंद्र जी ने भी जब एकादशी का व्रत धारण कर सफलता प्राप्त की थी। अब मैं रामचंद्र जी की कथा सुनाता हूँ। राजा दशरथ के पुत्र रामचंद्र जी बड़े प्रतापी थे। भाग्यवश उन्हें वनवास प्राप्त हुआ। वहां लंका का राजा रावण उनकी पत्नी सीता को हर ले गया। अब रामचंद्र जी सीता का पता लगाते हुए पंपापुरी पहुंचे। वहां उनकी हनुमान जी से भेंट हुई। उनकी सहायता से वे सेना एकत्र कर समुद्र के तट पर पहुंचे, परंतु जब उन्होंने देखा कि समुद्र को पार करना अत्यंत कठिन है तो वे उपाय की खोज में इधर उधर भ्रमण करने लगे। संयोगवश एक स्थान पर उन्हें लोमश ऋषि तपस्या करते हुए दिखाई दिए।
तब उन्होंने ऋषि के समीप पहुंचकर सब वृत्तांत कह सुनाया और यह प्रार्थना की कि आप मुझे कोई ऐसा उपाय बताएं जिसका आश्रय लेकर मैं सारी सेना सहित लंका में पहुंचकर रावण का संहार कर सकूं। हे नारद, राम जी के ये वचन सुनकर लोमश ऋषि ने उत्तर दिया कि हे राम, प्रथम तो तुम विष्णु के अवतार हो, दूसरे तुम शिव भक्त हो। ये सभी कार्य सिद्ध कर देंगे। जो भी प्राणी मनुष्य शरीर धारण करता है उसे कोई ना कोई कष्ट अवश्य उठाना पड़ता है, इसलिए तुम्हें भी ये दुख प्राप्त हुआ है क्योंकि तुम मनुष्य का शरीर धारण करके प्रकट हुए हो। अब तुम्हें उचित है कि तुम एकादशी का व्रत करो तथा शिवजी का पूजन करके कुछ दिन फलाहार करो। शुक्ल पक्ष की एकादशी में निर्जल व्रत रखने तथा शिव गिरजा का ध्यान धरने से तुम्हें अवश्य सिद्धि प्राप्त होगी। वेद पुराणों का कथन है कि एकादशी के समान दूसरा कोई भी फलदायी व्रत नहीं है। हे नारद, लोमश ऋषि की कथा अनुसार रामचंद्र जी ने एकादशी का व्रत धारण किया। उस व्रत के प्रभाव से उन्होंने समुद्र पर सेतु बांधा तथा शिवलिंग की स्थापना कर शिवजी को प्रसन्न किया। तद उपरांत वे अपनी सेना सहित लंका में जा पहुंचे। फिर उन्होंने रावण को वंश सहित मार डाला। एकादशी का व्रत ऐसा ही फल देने वाला है। यह व्रत विष्णु जी तथा शिव जी दोनों का कहा गया है। इस व्रत को करने से शिव जी भगवान और विष्णु जी दोनों प्रसन्न होते हैं। इस व्रत का महात्म्य सुनने से इस लोक में भी सुख की प्राप्ति होती है और मनुष्य का परलोक भी संवर जाता है। इसी प्रकार की और भी कथाएं सुनने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ अवश्य लिखें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।